अगर आपके मोबाइल में भी इन मतलब प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर आपके में कुछ इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ पे देख सकते हैं मुझे मंत्रा या ऑक्टोफेस ट्रेडिंग ऐप डाउनलोड करना, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार की प्रॉब्लम आपके साथ भी घट रही। Something went wrong, try again, try again. इस पर मैं फिर से क्लिक करूँगा, ट्राई अगेन पे देख सकते हैं यहाँ पे फिर से ट्राई अगेन पे क्लिक करूँगा, फिर से ट्राई अगेन पे क्लिक करूँ, फिर भी यहाँ पे मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, कोई ऐप यहाँ पे सर्च करता हूँ, जैसे मैंने कोई ऐप सर्च किया, देन यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, देख सकते हैं something went wrong, try again, try again. तो ये प्रॉब्लम किस लिए आ जाती है, कौन से सेटिंग गड़बड़ हो जाती है आपको, तो ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व आउट कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाकर के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन वो सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही है, प्ले स्टोर जब आप ओपन करते हैं तो आपको यही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल से सबसे पहले आपको चेक कर लेना कि आपके मोबाइल का डेट एंड टाइम सही है या नहीं सही है। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, देन मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया डेट एंड टाइम। ठीक, जैसे मैंने डेट एंड टाइम यहाँ पे सर्च किया, देख सकते हैं आपके सामने आ जाएगा डेट एंड टाइम। इस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे आपको सेट टाइम ऑटोमेटिकली वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे date and time automatically set हो जाएगा, एकदम सही सेट हो जाएगा। इंटरनेट चलना चाहिए आपके मोबाइल में बस। उसके बाद सेट टाइम जोन यहाँ पे देख सकते हैं, इसको ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ पे डबल क्लॉक इसको ऑन कर देना, गॉट इट कर देना। इतना सेटिंग आपको कर देना है। उसके बाद मैं आपको दूसरा स्टेप बताने वाला हूँ। दूसरा स्टेप में आपको क्या करना है, आपको सिंपल से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करते रहेंगे, एक ऑप्शन आपको सर्च कर लेना है ऐप्स का। यहाँ पे देख सकते हैं ऐप्स का ऑप्शन है। सिंपल से ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप ऐप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, system app setting, manage app, manage app पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप मैनेज ऐप पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च कर लेना है Google Play Store. Google Play Store देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका गूगल प्ले स्टोर। सिंपल से गूगल प्ले स्टोर पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अब आपको आप बता दूं यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, स्टोरेज, यहाँ देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलता है स्टोरेज, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्लियर डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से क्लियर ऑल डाटा आपको नहीं करना, क्लियर कैच वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ओके कर देना है। उसके बाद चलिए अब हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। प्ले स्टोर पे क्लिक करते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे अब आपके सामने वो प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी। कोई भी ऐप यहाँ से ओपन कर सकते हैं, देख सकते हैं ये ये देख सकते हैं वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो गई। तो कुछ इस प्रकार से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आशा करता दोस्तों आपने सीखा। अगर आपके में मोबाइल में प्ले स्टोर नहीं ओपन हो रहा था उसको कैसे सही कर सकते थे, इस वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय Bharat, bye bye, love you all YouTube family.